नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में आपको अपने आज से संतुस्ट रहने की आवशकता है क्योंकि कल क्या होगा ये तो कोई भी नहीं जान पाया है याद रखे दोस्तों आप जो भी कारिक करेंगे उसके शुब या फिर अ वशे जुड़े जिससे दोस्तों शिवशंकर की करपा आप पर बनी रहे और बजरंग बली का भी आशिरवाद आपको प्राप्त हो सके दोस्तों ये समय आप लोगों के लिए बहुत खास रहने वाला है और इन चौपिस घंटे में आपकी किसमत सवरने वाली है जी हाँ द पूफानी खवर आप लोगों के लिए लेकर आए हैं इन 24 घंटे में क्योंकि दोस्तों मतरानी का भी आशिरवाद आपकी ओपर पड़ा है और इन 24 घंटे में आपके राशी वालों पर देवता बहुत प्रसन्ने हुए हैं क्योंकि दोस्तों शनी का शश्योग, सरवाध सि दियोग भाग्यवान योग और राच योग भी बन चुके हैं दोस्तो इन 24 घंटों में जिससे कि आपकी अपकिस्मत का ताला खुलेगा और किस्मत चमकेगी आपके जीवन में आप लोगों को इन दिनों में अनेको प्रकार के लाव धनलाप और बड़ी-बड़ी सफलताओं केवल यही है अच्छे कर्म करोगे अच्छा फल मिलेगा ये समय आपके लिए काफी अच्छा है चाहे तो दोस्तो आप इस टाम पीपर पर लिख कर भी ले सकती है इतना अच्छा समय आपके लिए रहने वाला है तो दोस्तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतक हमें इस चीज की प्रापती हो तो दोस्तों कौन कौन सी बड़ी खुशकभणी आपको इन दिनों में मिलने वाली है दोस्तों सीधा आशिरवाद मिलने में वाला आप अपको इसले आज के इस वीडियो को आप शरूरे लेकर अंतख देखें और इसके साधी के साथ वीडियो आगी शुरू करने से पहले आज केवल नसीब वाला ही आज की वीडियो देख पाएगा इतनी भागेशाली वीडियो यह रहने वाली है यदि वीडियो पर आपने क्लिक किया है तो आप इसे पूरा वीडियो देखें अगर आपको लापराप्त करना है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको संपून और सटीक राशी फल के बारे में बताएंगे ये समय आपके लिए किस प्रकार से रहने वाला है कौन से नय और बड़े बदलाव आपका इंतिजार कर रही है दोस्तो इसके साथी साथ आपको कुछ खास साफधानिया भी आपको बताने वाले है भकवान ने सभी को एक समान बनाया है सबका शाररिक रूप ये एक जैसा है नाकनक्षा थोड़ा अलग हो सकता है लेकिन सबसे जादा इंसान की प्रवर्ति उसके विचारों के माध्यम से पता लगती है जिहां दोस्तो आपको बता दे कि धन अर्जित कर लेने से कोई बहतर नहीं बन जाता है बड़े ही ग्यानियों को ग्यानियों को भी दोस्तो दोके का सामना करना पड़ता है इसके साथ ही दोस्तो आपको बता दे मू और अहंकर ये सारी बाते आप सभी को पता है परंदु आपके साथ वाले व्यक्ति फिर भी बेमानी एहंकारी घमंडी है शरीर दोस्तों बता दे कि उसका साथ छोड़ देगा जल्दी क्योंकि वे आपका मित्र नहीं है जाद रखें कि आपका शत्रू है कभी ने कभी ये आपको चार लोगों के सामने नीचा जरूर दिखाएगा और अपने एहंकार के माध्यम से वे आपको नीचा अवश्य से ही दिखाएगा इसलिए दोस्तो आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंतक देखिएगा आज की वीडियो भागेशाली और नसीब बाला ही आज की इस वीडियो को देख पाएगा जी हैं दोस्तो पूरी वीडियो आप शुरू से लेकर अंतक देखे और मेहदपून बात दोस्तों आप सभी को बता दे वीडियो के माद्याम से जो खुशकबरियां आपको बताएंगे इन खुशकबरियों के साथ-साथ कुछ खास सावध्धानिया भी आपको रखनी पड़ेंगी इन साफधानियों को आपको ध्यान में रखना होगा इन साफधानियों को बरतना होगा मैदबून बातों पर विशेज ध्यान देना होगा जिसे कि इन 24 घंटे में आपको लाब मिले उस लाब को मिलने से कोई भी नहीं रोक पाए ये खुशकबरियों दोस्तों बड़े लाब धनलाब बड़ी बड़ी सफलता हैं आपको हर हाल में मिलकर रहेंगी यदि आप खुशकबरियों के साथ इन साफधानियों पर भी ध्यान देते हैं तो पूरा वीडियो देखिएगा आपको खास साथ धानिया बताएंगे खुशकबरिया बताएंगे ग्रह रक्षतरों में किस प्रकार बदलाव होगा सब पूर्ण और सटीक राशिफल बताने वाले हैं ये समय कैसा रहेगा दोस्तों पूरा वीडियो देखिएगा तभी पाट कर आप वीडियो देखेंगे तो आपको किसी भी प्रकार का कोई लाब नहीं मिलने वाला है वीडियो को शुरू करें उससे पहले रिक्वेस्ट है मालक्ष्मी के सच्चे भक्त वीडियो को लाइक कर दें वो सच्चे दिल से कमेंड वाक्स में जय मालक्ष्मी ओम नम रहने वाले हैं इसलिए आपसे हाँ जोड़कर निवेदन है आज की जानकारी को आप शुरू से लेकर अंतक देखें दोस्तों आपकी अपकिसमत चमकने वाली है अगर हम यू कहें जी हैं दोस्तों इसके साथी साथ मालक्ष्मी की किरपा आपके उपर अबदिक से अधिक अब बनी रहने वाली है और दोस्तों आप सभी को बता देएं कि यदि आप मालक्ष्मी का नाम लेकर के यदि कोई भी कारे आप शुरू करेंगे कोई भी कारे आपने शुरू किया है या आप करेंगे तो उसमें आप लोगों को सफलता अवश्य ही मिलेगी और निश्चित तोर पर मिलेगी मालक्ष्मी का नाम लेकर के आपको भी काम करेंगे उसमें आपको लाप अवश्य से मिलेगा इसके साथी साथ दोस्तों मालक्ष्मी की करपासे आप अपने जीवन में अब बहुती तेजी से आप प्रगर्ती करते हुए आगे बढ़ेंगे अगरिसर ये सफलता के नए-नए कीर्थी मान इस्थापित करने वाली है आप और हर शेत्र में आपको अपकामियाभी मिलने वाली है चाहे वह छेत्र छिक्षा का छेत्र हो नौकरी का शेत्र हो या फिर व्यापार का छेत्र हो आपको नए-नए खुशकबरियां मिलने के काफी हद तक य होने वाला है और दोस्तों आप सभी को बता दें कि साबधानी के तौर पर एक बात आप लोगों को कि आप किसी के भी बहकावे में आकर कोई भी महतपून फैसला ना करें सोज समझ करके आप कोई भी फैसला करें क्योंकि दोस्तों यह दि आप किसी के भी बैकावे में आ करके किसी भी प्रकार का कारे करती हैं फैसला करती हैं तो वे आपको हित की जगा अहित पहुचा सकता है आपको नुकसान पहुच सकता है जी हैं दोस्तो वे फैसला कोई भी हो सकता है आपके करियर से जुड़ा हुआ हो व्यापार से जुड़ा हो प्रेम संबंदों से जुड़ा हुआ हो नौकरी से जुड़ा हुआ हो कोई भी फैसला है आप लोगों को सोच समझ कर करने की आवशकता रहने वाली है इसके साथी सा भी आप लोगों को सोच समझ कर करने की आवश्यक्ता है इसका गलत फायदा आपका नीचर आपके व्यभार का जो आपका अच्छा व्यभार है बोलापन है इसका लोग गलत फायदा उठा सकते हैं दोस्तो इससे आपको छती पहुच सकती है हम यह आपको इसलिए बता रही है क्योंकि आप से लोग सारे काम करवा लेती हैं या फिर जब पैसे लेने की बात हो या कोई काम हो तो दोस्तों बता दें कि जब आपकी बारी आएगी तो आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है तो दोस्तों हम आपको बस यही कहेंगे कि ऐसे लोगों से आपको थोड़ा प्रेम सम्बंदों से जुड़ी विपातों के बारे में तो दोस्तों आप आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अवश्य देखें पती पत्नी के सम्बंदों में मदुर्ता बनी रहीगी यदि किसी कारण से कुछ भी अन्बन चल रही थी तो वह भी दूर होने वाली है कि आविवाहितों के लिए ये काफी अच्छे रिष्टे का पिर्स्ताप आ सकता है मांगले शुपकार्यों की भी यू कहें तो शुरूवात हो सकती है विवा सम्बंदित चर्च आपके घर में चल सकती है आप विवाहितों के लिए समय अनकुल रहेगा अच्छे जीवन साथी की तलाश भी हो सकती है यदि आप किसी को भी प्रेम करती है तो दोस्तों आप लोगों को प्रेम संबंदित मामलों में उसको पूर्ण रूप से आपको कह देना चाहिएं कि आप उनसे प्रेम करती है विवा करना चाहते हैं दोस्तों तो भी आप विवा कर सकती है इसके भी काफे पूर्ण योग चल रहे हैं इसके साथी साथ दोस्तों बच्चों की समस्याओं को ले करके जीवन साथी से कुछ मामलों में नोग जोक रह सकती है इसके साथी साथ दोस्तों आप से भी को बता दे यह जल से जल प्रयास से दूर हो जाएगी जो भी छोटी मोटी नोगजोख है लेकिन जी नोगजोखो सकती है बच्चों की समस्यां को ले करके तो इससे आपको थोड़ा सा साथधान रहना है और जादा निराश होने की आवशकता नहीं है